अच्छाई जी बेटे आज हम लोगों ने यूनिट नाइन का जो लास्ट टॉपिक है वो डिस्कुस करना है that is muscular system और muscular system में हम लोग discuss करेंगे सबसे पहले कि ये muscular system जो है ये originate किस से कर रहा होता है ठीक है तो अगर आप से ये सवाल पूचा जाए तो इसका बहुत असान सा आंसर है कि mesoderm जो है वो इसको originate करती है because हम लोग triploblastic हैं और triploblastic organism जो हैं उसमें muscular system किस से develop कर रहा होता है that is developed from mesoderm ओके चलो आपको पता है ये जो muscles होते हैं इन muscles की study किस ब्रांच के अंदर हम लोग कर रहे होता है that is referred to as myology study of muscles को हम लोग बोलते हैं myology ठीक है जी? clear? ओके बेटा हम लोगों के पास ये जो system है इसकी सबसे पहले हम लोग comparison करेंगे के इनके अंदर types कौन कौन सी होती है चलो ये बेटे हम लोग इसमें types को deal करेंगे और थोड़ा सा इसको बढ़ा कर लेता है चलो ये हम लोगों ने कर लिया बेटे टेबल ठीक है? चलो मुझे बताओ के हमारे पास इसमें कौन कौन सी चीज़ने डिसकस करनी है सबसे पहले तो हम लोगों ने डिसकस करने है के भई इसके feature क्या होता है ठीक है? तो एक तो कॉलम हमारे पास आगया feature का feature के बाद हम लोगों ने डिसकस करने है इसकी types और आपको पता है हमारे पास तीन type होती है muscles की और इन में आपके पास cardiac muscle है, smooth muscle है और skeletal muscle होता है ठीक है? तो चलो यहाँ पर हम बेटे इसको deal कर लेते हैं table की form यहाँ पर बेटे हमारे पास आ जाता है सबसे पहले feature और दूसरा हमारे पास smooth muscles तीसरा हमारे पास आ जाएंगे cardiac muscles and last भी हमारे पास आ जाएंगे skeletal muscle अच्छा यह यह ना question को pick करने में help करेगा कि आप कौन कौन से questions को deal कर सकते हो जैसे यह देखो बेटे हमारे पास सबसे पहला question जो कि हम इसके साथ associate कर सकते हैं कि kingdom ऐनी मेलिया के अंदर सब से जो पुराना muscle होता है primitive muscle होता है वो कौन से है तो याद रखना जबी भी आपके पास primitive muscle की बात की जाएगी तो primitive muscle बिटे हमारे पास होता है smooth और सबसे modern की बात की जाएगी तो modern muscle की जो category हमारे पास आती है that is skeletal muscle ठीक है और cardiac में आप लोगों को पता है कि इसमें हम लोग deal कर रहे होते हैं कि यह intermediate form में है तो इस वैसे इस से कुछ ज़्यादा question नहीं आता यह जरूर पूचा जाता है कि सबसे primitive कौन से kingdom and Amelia के अंदर सबसे पहले आपको कौन सा जो muscle है वो नजर आता है ठीक है चलो फिर हमारे पास बिटे इसमें कुछ चीज़ें add करते जाते हैं सबसे पहले आप यहाँ पर add कर सकते हो appearance ठीक है यह जो बिटे हमारे पास appearance होती है बड़ी सिंपल्स है आप लोगों ने striations के अंदर देखी है तो बिटे देखो striations जो है यह आपको नजर आती है cardiac muscles के अंदर striations इसमें मौजूद होती है और skeletal muscles के अंदर भी striations मौजूद होती है फर्क क्या होता है फर्क बहुत सिंपल्स है कि हमारे पास बिटे यह जो cardiac muscles होते हैं इन में striations होती है दे आर irregular ठीक है यह बत याद रखना इसमें जो striations हमें नजर आती है वो irregular होती है ठीक है irregular हम लिखते हैं और skeletal muscles के अंदर हमें regular striations नजर आती है so that is having regular striations और smooth की बात करें तो यह बिटे हमारे पास unstriped muscles होते हैं there is no proper striations found in smooth muscles ओके चलो अगर आप इसमें cell shape की बात करो तो cell shape बिटे हमारे पास उसको भी deal कर लेते हैं cell shape जो है वो भी इसी के ऊपर हमारे पास deal कर रही होती है spindle shape हमें नजर आती है बिटे smooth में फिर branched हमें नजर आती है cardiac के अंदर और फिर हमारे पास cylindrical जो form होती है that is seen in skeletal muscles okay चलो फिर हम लोग बात करते हैं कि इसमें number of nucleus यह हम लोग वैसे शुरू में बात कर चुके हैं cell वाले chapter के अंदर तो आप लोगों ने बताने कि जबी number of nucleus की बात की जाएगी तो smooth muscles जो होते हैं यह यूनी nucleate होते हैं they are uni nucleated अच्छा फिर skeletal muscles जो हैं यह हमारे पास बिटे इन में many nucleus per cell जो हैं वो नजर आते हैं अच्छा अब दर्म्यान में cardiac है पंजाब के अंदर ना यह बात थोड़ी सी गलत लिखी हुई है पंजाब वाले बचे जरा देख लें कि हमारे पास भाई यह जो cardiac muscles होते हैं इसमें one nucleus per cell होता है वन nucleus per cell मौजूद होता है ठीक है चलो फिर बिटे हम लोग यहां पर देखते हैं के speed of contraction तो contraction की जबी भी आप लोग बिटे यहां पर speed की बात करोगे तो वो भी आप लोगोंने देख लेना है के contraction की speed जो है वो कौन शो कर रहा होता है बिटे यह भी बहुत आसान से जो smooth muscles होते है न they are slow ठीक है और cardiac हमारे पास आ जाते है intermediate यह intermediate speed जो है वो शो कर रहे होता है और last में हमारे पास आ जाते है skeletal skeletal जो होते हैं यह बिटे move करते है slow to rapid ठीक हो गया तो यह contraction को हम लोग deal कर रहे होता है फिर हमारे पास आ जाती है यहां पर fatigue ठीक है कि क्या आपके दिल में fatigue होती है या आपका दिल आपको कहे भई ठीक है बस मेरा दिल नहीं कर रहा मैंने नहीं pumping करने ऐसा कुछ है तो बह हमूद के अंदर आपको fatigue नजर नहीं आती कार्डिक में भी नजर नहीं आती लेकिन skeletal के अंदर यह fatigue नजर आती है ठीक है तो that is possible कि यह fatigue शो करें फिर बटे हमारे पास आ जाती है कि इसमें cause of contraction यह stimulus of contraction ठीक है हम यह कहते हैं contraction stimulus जो है यह कैसे मिलता है ओके देख लेता है हमारे पास बटे याद रखना यह जो smooth muscles होते है यह अचानक से खुदबा खुदी move करना शुरू कर देता है महलब spontaneous इसमें हो सकती है ओके फिर आप लोगों ने यह भी याद रखना है कि इसमें sometimes stretch भी आपको नजर आती है कि stretch है उस stretch की वज़ा से इसने movement start कर दी या बेटे nervous system जो है वो इसको कर सकता है या chemical coordination जो है वो इसको stimulus दे सकती है कार्डियक की बात करें तो कार्डियक भई spontaneous होता है आपका दिल खुद भाखुद ही कर पड़ता है ना spontaneous जैसे आपका अभी दिल करा पड़ने के लिए skeletal muscles है यह बेटे purely associated होता है nervous system के साथ और यही nervous system बेटे associated है जो के इसकी movement को regulate करवाएगा फिर बेटे हमारे पास आ जाता है voluntary in action तो बताओ voluntary कौन सा होता है क्या smooth muscle आप खुद भाखुद कंट्रोल कर सकते हो आहां बिलकुल भी नहीं इस वज़ा से हम इनको बोलते हैं कि smooth muscles जो होते हैं they are involuntary in action same for cardiac भी यह भी बेटे हमारे पास involuntary होते हैं आप इसको खुद भाख muscle होते हैं यह तो बिटे voluntary आपके control में रह रहे होते हैं ओके चलो फिर हम लोग यह देखते हैं कि यह occurrence कहां कहां पे होती है occurrence या location आप इसमें add कर सकते हैं जबी आपसे पूछा जब भी location बता दो तो बड़ा असान से smooth muscles होते हैं यह जितने भी आपको visceral organs नजर आएंगे उन तमाम visceral organs के अंदर बिटे मौजूद होते हैं उसमें आपके पास blood whistles आजाएं या उसमें आपके पास hollow organs आजाएं उसमें gastrointestinal tract आजाएं तो सब के अंदर मौजूद होते हैं लेगे इन यह जो skeletal muscles होते हैं skeletal muscles यह associated होते हैं bones के साथ so we can say that they are associated with bones हडियों के साथ बिटे यह associated हैं और इसी को लेकर हम लोग चल रहे होते हैं चलो last पर आपसे यह पूछ लिया जाता है कि इसका function भी बता दो कि function कौन-कौन सा perform करते हैं हां तो function बिटे बहुत easy है आप लोग बता सकते हो कि smooth muscles जो होते हैं यह basically movements को control करते हैं hollow organ के अंदर और इन movements के अंदर बिटे sometime आपके पास peristelsis को add कर देता है sometime यहाँ पे churning को add कर देता है ओके चलो अगर हम बात करें cardiac की तो cardiac बिटे यह pumping of heart के साथ associated है pumping of heart के साथ बिटे यह associated होता है जिसको हम लोग deal करते हैं और बिलकुल आसांस है skeletal की बात करें तो बिटे यह responsible होता है for the movement of bones तो हडियों की movement करवाना बिटे वो इसका काम होता है तो बहुत simple है यह बिटे हमारे पास इसमें कुछ चीजें हैं जो के हम लोग relate कर रहे होते हैं with reference to the types of muscles मुझे बताओ आपकी body के अंदर सबसे strongest bone कौन सी होती है अच्छा जी राजा जी राजा जी कह रहे हैं tailbone मर्यम कह रही है femur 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 बिटे याद रखना यह अक्सर misconception होती है बचे समझते हैं कि हमारे पास जो है यह इसमें femur होती है लेकिन यह femur strongest नहीं होती है lower jaw ठीक है तो lower jaw को हम लोग बिटे इसके साथ deal कर रहे होता है clear चलो झालो उलो